हेलो दोस्तों, जब कभी भी घर के किसी सदस्य को खांसी हो जाती है तो हम सोचने लगते हैं कि कौन सी कफ सीरप काम में लें, क्योंकि मार्केट में इतनी तरह की खांसी की सिरप आती है जिससे व्यक्ति कंफ्यूजन में हो जाता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के अलग अलग प्रकार के बारे में और उनमें काम आने वाली बेस्ट खांसी की सिरप के बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर फार्मासिस्ट CN GAJBHIYE स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल CN GAJBHIYE में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कफ सीरप के प्रकार के बारे में। कफ सीरप दो प्रकार की मार्केट में आती है। सबसे पहली ड्राई कफ सीरप और दूसरी आती है wet cough syrup. Dry syrup को नॉन प्रोडक्टिव कफ सीरप भी कहते हैं। दोस्तों, नॉन प्रोडक्टिव का मतलब हो गया ऐसी कफ सीरप जिसके अंदर कफ का प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, यानी कि बलगम नहीं बन रहा है, यानी कि ऐसी कफ सीरप जो कि सूखी खांसी में काम आती है उनको हम ड्राई कफ सीरप कहते हैं, जिसमें बलगम नहीं बनता है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं वेट कफ सीरप के बारे में। दोस्तों, इसे प्रोडक्टिव कफ सीरप भी कहते हैं। प्रोडक्टिव का मतलब ऐसी खांसी जिसके अंदर बलगम का प्रोडक्शन हो रहा है, इसका मतलब कि आपकी छाती में कफ जमा हो रहा है तो उसको हमें बाहर निकालना है और जो हमारा एयरवे है उसे हमें क्लियर करना है। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए आपकी वेट कफ सीरप काम में आती है। तो दोस्तों, हम बात करते हैं कि सूखी खांसी में कौन सा कफ सीरप लेना है और बलगम वाली खांसी में कौन सा कफ सीरप यूज़ में लेना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले हम सूखी खांसी को देखते हैं। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी चल रही है, उसके अंदर बलगम नहीं बन रहा हो, तो वहाँ पर डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, D for dry and D for dextromethorphan, यानी कि ड्राई कफ में आपको डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन काम में लेना है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों हम दूसरी कंडीशन में बात कर लेते हैं। दूसरी कंडीशन वह कंडीशन है दोस्तों जिसमें सूखी खांसी के साथ साथ व्यक्ति को क्या है, नाक भी बह रही है, यानी कि dry cough plus running nose की कंडीशन। दोस्तों, अगर ये कंडीशन है तो ऐसे समय में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन के साथ में क्लोरफेनिरामीन या फिर डाईफेनहाइड्रामीन का कॉम्बिनेशन दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो कफ सीरप है जिसमें ड्राई कफ और रनिंग नोज दोनों हो रहा है, यह ड्राई कफ को ख़त्म करेगा, जबकि क्लोरफेनिरामीन जिसे हम CPM भी बोलते हैं या फिर डाईफेनहाइड्रामीन, यह आपकी रनिंग नोज को ठीक करेगा। ठीक है दोस्तों, यानी कि आपकी जो नाक बह रही है उसको यह ठीक करेगा। ठीक है दोस्तों, कई बार हम मार्केट में कफ सीरप लेते हैं तो वहाँ कैपिटल में आप देखेंगे सफिक्स की तरफ से DX लिखा होता है। D या फिर DX का मतलब हो गया उस ब्रांड के अंदर में डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन इंक्लूड है। ठीक है दोस्तों, और ये सूखी खांसी के लिए है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों तीसरी कंडीशन की। दोस्तों अगर किसी मरीज को ड्राई कफ हो, साथ ही साथ रनिंग नोज़ हो, नाक बह रही हो और कंजेशन हो, तो हम वहाँ पर कौन सी कफ सीरप काम में लेंगे। दोस्तों यहाँ पर कंजेशन का मतलब हो गया कि मरीज की नाक खुल नहीं रही है, लेकिन कई बार उसकी नाक बह रही है और कई बार उसकी नाक एकदम बंद हो रही है, तो उस समय हमें कौन सी कफ सीरप काम में लेनी है। तो दोस्तों यहाँ पर कंडीशन ड्राई कफ की है तो वहाँ पर भी हमको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन प्लस क्लोरफेनिरामीन कॉम्बिनेशन लेना है, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड का कॉम्बिनेशन इसमें यूज़ लेना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे डेक्स्ट्रो ड्राई कफ को ठीक कर देगा, क्लोरफेनिरामीन रनी नोज को ठीक कर देगा और फिनाइल एफ्रिन कंजेशन को ठीक कर देगा। ठीक है दोस्तों हम बात करेंगे वेट कफ सीरप की, यानी प्रोडक्टिव कफ सीरप की बात करेंगे। ऐसी कफ सीरप जो कि बलगम को ख़त्म करती है तो वो आपकी वेट कफ सीरप कहलाती है। ठीक है दोस्तों, किसी को भी यदि बलगम वाली खांसी या फिर वेट कफ हो तो ये वाले साल्ट हमें काम में लेने चाहिए। ठीक है दोस्तों, एक हो गया आपका सोडियम पोटेशियम सिट्रेट, दूसरा हो गया गुआफेनेसिन, थर्ड उसमें दोस्तों अमोनियम क्लोराइड और टोल्यूवॉल्सम या फिर वसाका जिसे कहा जाता है, जिसमें ब्रोमहेक्सामीन, एम्ब्रोक्सोल और एसिटाइल सिस्टीन का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है दोस्तों, ये कंटेंट क्या है दोस्तों, बलगम को पतला कर देते हैं। जो भी बलगम आपका चेस्ट के अंदर जम गया है उसको ये पतला कर देंगे और ये छाती में जमा करके इसको खांसते समय खांसी के साथ में बाहर निकाल देंगे। तो इस तरह से मरीज के अंदर जो भी खांसी का बलगम जम गया है वो बाहर निकल जाएगा और मरीज ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। इस कफ को सुखाने के लिए साथ में एंटीबायोटिक भी दी जाती है। कभी कभी इस कफ को सुखाने के लिए साथ में एंटीबायोटिक दवाई भी दी जाती है। तो दोस्तों जब भी आप एंटीबायोटिक दवाई का यूज़ करें तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही एंटीबायोटिक का यूज़ करें। वेट कफ सीरप में कुछ ब्रोंकोडायलेटर है दोस्तों, जिसमें साल्बुटामोल है, लीवोसाल्बुटामोल है और टर्बुटालिन है। इनको भी वेट कफ सीरप की जो वेट कफ जो खांसी है उसमें दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, जिससे कि कफ आसानी से बाहर निकल जाए। तो ब्रांड की बात करें दोस्तों, इसमें वेट कफ सीरप के लिए तो इसमें एम्ब्रोक्सोल आता है, लीवोसाल्बुटामोल आता है, या फिर एम्ब्रोक्सोल प्लस टर्बुटालिन और गोफेनिसिन के साथ कॉम्बिनेशन आता है, टस QX आता है। इस तरह से कई ब्रांड नेम में आपको ये कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जब भी आप ब्रोंकोडायलेटर कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन लोगे तो इसके कुछ साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, जैसे पैल्पिटेशन होगा या फिर नर्वसनेस होगा या फिर रेस्टलेस महसूस करोगे। पैल्पिटेशन का मतलब होता है दोस्तों कि आपके शरीर में थोड़ा सा कंपन होगा और ऐसा लगेगा आपकी हार्ट बीट जो है तेज़ हो गई है और आपको असहज महसूस होगा। तो दोस्तों जब भी आप ब्रोंकोडायलेटर वाली कफ सीरप लें तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये साइड इफ़ेक्ट यदि आपको देखने को मिले तो आप क्या है जो सिरप की क्वांटिटी है उसको कम कर दें, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जानकारी थी बेस्ट कफ सीरप के बारे में, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले समय में जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। Thank you दोस्तों।